फल्मे सिंबूल एक्स्प्लेन करता है एक ऐसी मूवी जिसमें हमें दिखाया जाता है कि कैसे एक चोर एक गाड़ी के अंदर ही फच जाता है और वो गाड़ी बुलेट फुरूफ होती है जिससे वो बहार नहीं निकल पाता तो आईए देखते हैं क्या होता है कैसे बहार नि उसके अंदर झाकने की कोशिश कर रहा हुता है, तब भी वहाँ बड़ी सफाई से कार का दर्वागा खोल लेता है, और अंदर बैट जाता है, और वहाँ उस कार का म्यूजिक सिस्टम यान स्टीरियो बोक्स निकाल देता है, इसके थोड़ी देर बाद वहाँ कार में काफी म था और तभी वह एक मजबूत चीज से सीसा तोड़ने की कोशिश करता है लेकिन ये गाड़ी सच में बहुत मजबूत थी और उस गाड़ी का सीसा पर नहीं तूट रहा था और इसके बाद वह गाड़ी के दरवाल जी के मोटर खोले लगता है लेकिन मोटर खोलते वक्त उसक उसका काफी खून बहने लगता है इसके बाद वह कार को नीचे से देखता है कि उसके बेस को तोड़कर वह वहां से निकल सकता है लेकिन यहाँ भी उसकी कोशी से नाकामयाब होती है। इसके बाद वहें जोड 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 से चिल्डाने लगता है लेकिन गाड़ी के तरफ बाहर से ही देखकर गजर रहे थे इसके बाद रात हो जाती है और वहें बेना कुछ खाये पिये इसे कार में टाइम स्पेंड करने लगता है और अगले दिन जब सुबह होती है तो वहें काफी बूरी हालत में होता है क्योंकि वहें कार में बुरी तरह से फसा हुआ था और उसने कुछ खाया पिया नहीं था इसके बाद वहें सुचता है कि उसे कुछ रा कुछ करना होगा नहीं तो वहें कार के अंदर ही मर जाएगा तब ही वहें कार के स्टीलियो सिस्टम को वापा सैट पर लगाता है और वहें चालू हो जाता है इसके बाद वह कार में जोर जोसे गाने बचाने लगता है और थोड़ी दिर अपने दिमाग को शांत करने कोजिश करता है इसके बाद कार के अंदर एक कोल आती है और कोल कार के ओनर की होती है इसके बाद वह अपना उसे नाम बताता है और वहें कहता है कि उसका नाम एंट्रिक है और वहें एक डोक्टर है और इसके बाद वहें डोक्टर बताता है कि उसके जानता है कि तुम उसके कार चुराने के लिए आये थे और उसके कार के अंदर तुम राज से बंद हो इसके बाद वहें कहता है कि उसे अपनी कार की कोई खास फिकर नहीं है क्योंकि उसके गाड़ी कई पर लोग पहले चुराने आ चुके हैं लेकिन कोई उसे चुरा नहीं पाया और वह उसे कहता है कि जब वह इसके गाड़ी का स्टीरियो सिस्टम निकाल रहा होता है तभी गाड़ी पूरी तरह से लोग हो चुकी थी और यह काफी गुस्सा हो जाता है। जिसके बाद एंडरिक फॉन काट देता है। ऐसे ही वह कार में होता है। जिसके बाद शीर व अपने कपड़े पकड़ा जाए तो तुम क्या करोगे और वह उससे कहता है कि मैं उसे पुलिस के पास ले जाऊंगा तब यह एंड्री को उसे कहता है कि नहीं तुम्हारे बच्चे को सिर्फ तुम्हीं सुधार सकते हो और तुम्हारा जवाब बिल्कुल गलत है तुम्हें तो जरासी भी सर् दिख रहा था तब भी वहाँ पर पुलिसी काड़ी आती है और वहाँ उससे सींसे गार स क circulation कर सला जाता है और इसके बाद एंडरिक का फोन आता है और वहां उसकी आईडी और सब कुछ मांगता है जिसके बाद सिरो उसे सब कुछ बता देता है इसके बाद बदले में उसे पानी की बोतल मिलती है और दरसल वह पानी डिटरजेंट वाला होता है जो उसके पेठी को काफी नुक्सान उसके बाद वहां पर उसकी बरी हालों दोटी आती है जिसके वहां पने सारे कपड़े निकाल कर अदर लेट जाता है और ठूंट से टरपने लगता है और वहकार के अंदर मैनुडौ निकालता है और उसके इटते हैं इसके बाद उसे पुलिस के हवाले कर देते हैं और सिरो आंदर सोच रहोता कास मेरे साथ भी ऐसा होता तो काफी अच्छा होता उसके बाद एंट्रीक उसने फोन करता है और कहता है कि उसके प्रिवार को 1 Lap-1 क。 ने तरह यहां और उसके बता और इंट्री को यसे फون करके बताता है कि वहाँ वही आदमी है जिसकी उसे काफी दिरों से तलास थी इसके बाद रात को जब जीरो कंगर को स्टार्ट बिटन दबा रहा था तब ही कार अचाने से स्टार्ट हो जाती है और वह इसके बाद कार केगीर बदलने के कोशिश करता है लेकिन कार लोक होने के कार रण वह रिवर्स में खड़ी थी और वेक्स लेडर प्रेस कर देता है जिसके बाद कार पीछे चली जाती है और वह क्रेस हो जाती है इसके बाद सीरो आजात हो जाता है और वह किसी रेस्टोरेंट में चले जाता है और पर भर पेट खाना खाता है लेकिन तब एक गार्ड उसे प्रकड़ने के लिए आता है तभी वहां उससे अपनी गंज से शूट कर देता है तभी शीरो कार में आकर वापस बैठ जाता है और वहां से भाग जाता है लेकिन अब शीरो के अंदर इतिन ताकत नहीं बजी थी कि फूरिस खोड़ दो तबही अबुली से कहता है कि मैं इसे नहीं छोड़ सकता और चारती हो जाती है और अब सीरो को भी नहीं छोड़ रहा था तब ही All machinery का अपनी कार में मापस सला जाता है और Ciro को चोड़ देता है और वह हम अपनी कार में बैठ出去 है लेकिन तब मी कार पुरी तरीके से बलाश्ट हो जाती है इसके बाद Ciro को पुलीष पगड़ लेती है और सब नोर्मल हो जाता है लेकिन बाद में हम पता चलता है कि अ पसंद आए होगी और आसा ही आक्स्पिलेशन के लिए चाल को सब्सक्राइब चुरू कर ले